हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी को भाईया दुझ की हारदिक शुब कामना है, आशा करती हो आप सब स्वस्थ है, तो बेटा ये है आपकी समाजिक ज्यान की वर्कशीट नमबर 15, जो आपको आज 16 नमबर 2020 को करनी है, सब ये बच्चे अपना नाम, अपने क्लास शीचर का नाम लिखेंगे और पाठ का नाम पंचायती राज जरूर लिखेंगे, तो बेटा आज हम पढ़ने वाले हैं, ग्राम पंचायत, जैसा कि आपको पता है बेटा, हमारी जो भारत की सरकार है, वो कैसी है, जनतंत्र, यानि कि लोगों का शासन, लोगों के द्वारा, लोगों के स्तर पर, गाउं में जो सरकार जो इस स्विवस्था को पूरा करते हैं, इस स्विवस्था को लागो करने के लिए जो गाउं स्तर पर होता है, उसे बोलते हैं, ग्राम पंचायत, ग्राम बेटा, ग्राम बोला जाता है गाउं को, गाउं में जो प्रक्रिया है, वो है पंचायती राज, अब देखिए एक ग्राम पंचायत कई वार्डों में, क्योंकि ग्राम एक गाउं तो बहुत बड़ा होता है, उसको छोटे-छोटे शेत्रों यानि कि वार्डों में बाटा जाता है, प्रती वार्ड अपना एक प्रतिनी दि, यानि कि अपना एक लीडर यह देखिए यह ग्राम सभा और यह सब लोग यहाँ आए और यहाँ पर यह कौन बैठे, यह सब पंच बैठे हैं, और इनमें से एक है सरपंच जो इनका लीडर होगा, और यह सभी लोग ही, तो ग्राम सभा क्या है, एक ऐसी सभा, जिसमें गाउं के सभी व्यस्क, जो की 18 वर्ष से, अठाया वर्ष या अठाया वर्ष से जादा की उम्र के लोग हैं, वो सभी व्यस्क माने जाते हैं, उन सभी को वोट देने का अधिकार है, अगर आपसे पूछा जाए कि वोट देने का अधिकार किसको है, तो अगर हमारा कोई भी भारत का नागरिक है, जो 18 वर है, gram sabha, sabha आपसे पता चल रहा है कि एक meeting, gram sabha के सभी साधस्य मिलकर सरपंच का चुनाओ करते हैं, अब gram sabha के जो साधस्य हैं ये मिलकर अपना जब leader चुनते हैं तो उस leader को कहा जाता है सरपंच यानि कि पंचायत का मुखिया सरपंच कौन होता है वो पंचायत का मुखिया होता है अब ये देखिए सरपंच पंचायत का मुखिया होता है और वाड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का घटन करते हैं देखो ग्राम में जो पंच एक वाड में जो पंच को पंच बने सारे उन में से फिर एक चुन पांच वर्ष के लिए चुनी जाती है ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है और वो सचिव क्या है? वो सचिव ग्राम सभा का भी सचिव होता है तो ग्राम पंचायत का जो है वो ग्राम सभा का भी सचिव है और ये सचिव चुना नहीं जाता ये सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है सरकार द्वारा इसको पॉइंट करके भेजा जाता है नियुक्त करके भेजते हैं और सचिव का काम क्या है सचिव का काम है ग्राम सबा की बैठक बुलाना जो भी चर्चा अब हम निर्णे हो पांच वर्ष के लिए तो यह आपने देखा यहां पर जो हम उपर पढ़ते हैं प्रेश उसी में से पूछे जाते हैं तो हमें समझ कर उसका उत्तर देना आना चाहिए इसके बाद है ग्राम स्तर पर पंचायती राजवस्ता का नाम क्या है तो बिटा ग्राम के स्तर पर इस व वस्ता को ग्राम पंचायत कहते हैं यह आपका है उत्तर नमबर दो इसके बाद है आपका प्रेश नमबर तीन ग्राम पंचायत उसका उत्तर हो गया तो अब आपका प्रेश नमबर तीन है ग्राम पंचायत के सच्चिव के क्या क्या कार्रे होते हैं तो ग्राम पंचायत का जो सची होता है उसका काम है Grām सवा की बैठक बुलाना, और जोबी चर्चा या नेने हुआ है उसका रिकॉड रखना, तो यह है आपका उत्तर नंबर आसर नंबर 3, जो भी चर्चा होगी उसका रिकॉड भी रखेगा, जब हमें जरुरत है बैठक की तो बैठक भी बुलाएंगे अब देखिए आज है हमारा कोविट समंदी वेवार तो कोविट समंदी जो वेवार संदेश है वो है कोविट नाइंटिन के विदो जंक में सुरक्षित रहने के लिए बैठा मास्क पहने अपने हाथ नियमित रूप से साबुन और पानी से दोते रहे और साथ ही साथ शारीरिक दूरी दो फीट या जो हमारी 6 फीट और 2 गस की दूरी का ध्यान रखना है ताकि हम सभी जागरुक रहें बाके सबको भी जागरुक बनाए रखे और COVID-19 को जल्द से जल्द हरा सके आशा करती हूँ आप सब इन बातों का ध्यान रखेंगे अपना गाम समय पर करकर भीजेंगे इसी तरह से बिटा, keep learning and enjoy learning, stay blessed and healthy and be in touch with us Thank you